इस वीडियो में हम बात करेंगे IGNOU ने june 2023 एग्जामिनेशन के रिजल्ट का एक नया अपडेट 16 अगस्त 2023 के डेट में पब्लिश्ड कर दिया है। आज का जो अपडेट आया है इसमें ऐसे काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जिनके एग्जाम का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। रिजल्ट को चेक करने के लिए आपको हमारे वेबसाइट पर आना होगा, फिर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको एक लिंक मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना होगा। फिर ये पेज ओपन हो जाएगा जहाँ से आप रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। इनरोलमेंट नंबर आप यहाँ पर डालेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे तो जो आपका रिजल्ट है वो इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगा। इससे पहले का जो अपडेट था वो था आपका 11 अगस्त तक का, और उसके बाद 12 अगस्त से लेकर के 16 अगस्त तक आपका जो रिजल्ट है इसे अपडेट किया गया है। जैसे कि आप इनका देख सकते हैं, इनका तीन सब्जेक्ट का जो रिजल्ट है वो 16 अगस्त के डेट में पब्लिश्ड किया गया है। 50 में से 28 नंबर, 50 में से 25 नंबर और 100 में से 50 नंबर दिया गया है। इनका देख सकते हैं एक सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है 16 अगस्त के डेट में और 50 में से छप्पन नंबर दिया गया है। इनका देख सकते हैं, इनका भी एक सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है 16 अगस्त के डेट में, 50 में से 31 नंबर दिया गया है। इनका देख सकते हैं, इनका भी एक सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है और 100 में से सैंतालीस नंबर दिया गया है। यानी कि आज का जो अपडेट आया है इसमें ऐसे काफी सारे स्टूडेंट हैं जिनके एग्जाम का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। तो आप अपना रिजल्ट चेक कीजिए और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आज आपके कितने सब्जेक्ट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। इनका देख सकते हैं 100 में से 16 नंबर दिया गया है जो कि ये फेल हो चुके हैं। और फेल से याद आया कि अगर आप IGNOU के एग्जाम में फेल हो जाते हैं तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, दोबारा से आप एग्जाम कब दे सकते हैं और इसमें आपका टोटल कितना पैसा खर्च होगा, तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसमें मैंने डिटेल में बता रखा है। इस वीडियो का लिंक नीचे दिया गया है। साथ ही में इनका आप देख सकते हैं एक सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है, 100 में से 36 नंबर दिया गया है जो कि ये पास है। इनका देख सकते हैं एक सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है, 100 में से पैंसठ नंबर दिया गया है। तो ऐसे काफी सारे स्टूडेंट हैं जिनका आज रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। इनका देख सकते हैं 100 में से 48 नंबर और इनका देख सकते हैं 100 में से 48 नंबर। और अगर आज भी आपका रिजल्ट नहीं आया है तो फिर आपको अगले अपडेट का इंतजार करना होगा। हो सकता है कि जो अगला अपडेट आए उसमें आपका रिजल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। इसके अलावा अगर रिजल्ट को देखने के बाद अगर आप अपने नंबर से सेटिस्फाई नहीं है या फिर आपको ऐसा लगता है कि आपको और ज्यादा नंबर मिलना चाहिए था लेकिन नहीं मिला है, तो ऐसे में आप री इवेल्युएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आप ये देखना चाहते हैं कि जो आपका पेपर है उसको कैसे चेक किया गया है, किस तरीके से नंबर को टोटल किया गया है, कौन से क्वेश्चन में कितना नंबर दिया गया है, तो ऐसे में आप कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए भी आपको इसी वाले पेज पर आना होगा, लिंक मैंने नीचे दे रखा है, यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा जहां से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया हुआ है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।